नमस्कार, स्वागत है आपका NationalKhabar में। उत्तर प्रदेश के lakhimpur kheri हिंसा के बाद से सियासत धधक रही है। उत्तर प्रदेश के lakhimpur kheri जिले में किसानों की मौत के मामले पर सियासत जारी है। 55 घंटे बीत जाने के बीच घटना से जुड़े कम से कम 10 वीडियो सामने आ चुके हैं, लेकिन अब तक 8 लोगों की मौत के मामले में एक भी गिरफ्तारी नहीं हुई है। बस प्रियंका गांधी गिरफ्तारी के नाम पर शांति भंग के आरोप में गिरफ्तार हुई हैं। इस मामले में नामजद गृह राज्य मंत्री अजय मिश्रा के बेटे आशीष मिश्रा से कोई पूछताछ नहीं हुई है। lakhimpur kheri में हुई हिंसा में 4 किसानों समेत 8 लोगों की मौत हुई है। इसी सिलसिले में आशीष के खिलाफ तिकुनिया थाने में एफआईआर भी दर्ज करवाई गई। वहीं मरे हुए किसानों के परिजन जिस घटना के 2 दिन बाद तक अंतिम संस्कार तक से इनकार करते हैं, वहां आरोपी आशीष मिश्रा को घटना के तीसरे दिन के बाद भी खुद पर हुई एफआईआर की जानकारी नहीं है। खैर, जांच से ही जवाब मिलेंगे, लेकिन सवाल तो ये है कि जिन वीडियो के आधार पर तमाम लोग देश में अपनी-अपनी राय बनाने में लग गए हैं, उन्हीं वीडियो के सामने आने के बाद भी क्या मंत्री के आरोपी बेटे से पूछताछ करना जरूरी नहीं हुआ? रविवार को lakhimpur kheri में उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य को एक कार्यक्रम में शामिल होना था, जिसके पहले बवाल हो गया। कुल 8 लोगों की मौत हो गई। घटना के फौरन बाद इलाके में इंटरनेट बंद कर दिया गया। बता दें कि आरोप लगाया गया कि जिस समय किसान प्रदर्शन करने गए थे, उसी वक्त गाड़ी ने उन्हें रौंद दिया। इस दौरान 4 किसानों की मौत हो गई, जबकि हिंसा में कुल 8 लोगों की जान गई है। ये बात सच है कि सबूत जुटाकर ही पुलिस किसी को गिरफ्तार कर सकती है, लेकिन जिन तमाम वीडियो के आधार पर आरोप लगाए जा रहे हैं, वहां क्या आरोपी आशीष मिश्रा से भी पूछताछ तुरंत नहीं होनी चाहिए, ताकि जांच तेज हो और एक संवेदनशील मुद्दे पर राजनीतिक बंद हो। तो आप सभी जुड़े रहिए हमारे साथ और भी खबरों को जानने के लिए। धन्यवाद।
हमसे जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें यूट्यूब पर, फॉलो करें ट्विटर और इंस्टाग्राम पर, लाइक करें फेसबुक पर और ज़्यादा जानकारी के लिए NationalKhabar की वेबसाइट पर जाएं। आपको टाइप करना होगा सिर्फ NationalKhabar.